वी वीरिदी वेडिंग के जरीए करीना का पूर्खा कमबैक तो धमाकेदार रहा। उनकी फिल्म बॉक्स ओफिस पर शानदार बिजनस कर रही है। वी करीना की जोली में बैक टू बैक फिल्म में हैं। लेकिन आप सबको इंतजार है एश्वरिया राय बच्चन की फिल्म फन एखा का जिसके जरीए एश्वरिया भी दमागा करने के तयारी में है। लेकिन उससे पहले ही एश्वर को लगा है जोर का चटका। तो आखिर ऐसा क्या हो गया है क्यों और कैसे आईए जानते हैं। दरसल फिल्म की लगबख शूटिंग पूरी होने ही वाली है लेकिन उससे पहले एश्वरिया को फिल्म की शूटिंग पूरी होने से पहले ही आधी फीस वापस करनी होगी। यानि भूशन कुमार की कमपनी पिडियूस कर रही है। बताया जा रहा है कि भूशन कुमार को लगता है कि एक्टरस को मिलने वाली फीस का फीस जादा है। और इसी कारण उनकी फीस में कटोती कर दी गई है। कि अभी तक इस बात की कोई पुश्ची नहीं हुई है। पर इस पर विचार किया जा रहा है कि कलाकारों की फीस में कटोती होनी तै है। खबरों की मारें तो फिल्म में ऐश्वर्या को करीब 5 करोड रुपे मिले है। ऐसे में ऐश का कहना है कि उनसे ये बात तब की जा रही है जब फिल्म में सिर्फ दो गाने और कुछ सीन ही शूट होने बाकी है। लेकिन क्या वो अपनी फीस में कटोती करेंगी या फिर फिल्म किसी कानूनी पचड़े में फस जाएगी ये देखना दल्चस्प रहेगा। बता दें कि फन्ने घा अब तक जिन भी खबरों के लिए चर्चा में आई है वो जादा तर अच्छी रही है। लेकिन ऐसा पहली बार हो रहा है जब इस फिल्म को लेकर एक निगेटिव न्यूस सामने आई है। चलाने की कोशिश करेंगी।